दोस्तो नमस्काराज में आपको बताऊँ है राजनेती में सबसे बड़ी भूम का किसकी होती है राजनेती ग्रामीरे स्तर में होता है बेक्तिगत एक दूसरे से ही होता है और देश स्तर भी होता है जितने बुधायक है सांसाद है मंत्री है सभी राजनीती के द्वारा ही बनते हैं क्योंकि पुज़त अंत्रदेश जहां पर बोट के द्वारा बोटी नेता बनता है तो राजनीती को आप कैसे अपना सकते हैं राजनीती के बोट तो खरीदा जा नहीं सकता है क्योंकि सभी को खरीदना संभव हो जाए तो खरीद की व्यक्ति एक पक्षी नहीं होगा, ऐसा नहीं हो सकता। तो आज मैं आपको बताना चाहता हूँ कि सबसे अच्छी गूली का राजमी की है, क्या होती है, जिसे अपना करके जो सरपंच हैं, वार्ड मेंबर हैं, बिधायक हैं, सांसद हैं, मेंबर हैं, नगर अध्यक्ष हैं, तो मेर हैं, यह अपना ऐसी कौन सी चीज हैं जिसके यह अपना इसान लोगों में अपनी चाप बना करके और अपना बहुमत से जीत हासिल कर सकते हैं, तो इसका सबसे अच्छा मेरे दिमाग में आया, कि ऐसी बाणी जो लिए, मन का आप हैं कोई, औरन को सीतल करें, आपों सीतल होई, यदि आप में सक्ती हैं, आप में छमता ह आप में लगन हैं, आप में बेवारिकता हैं, और प्रेम, तो दुनिया प्रेम कभीखा होता है, कोई भी जीव होता है, यदि प्रेम हैं, तो संसार को जीता जा सकता है, और यदि प्रेम नहीं हैं, तो संसार आपके लिए कोई बेल्यू नहीं है, क्योंकि हर एक चीज धन स नहीं नापा जा सकता है ना भी अप cancer खरीदा जा सकता है कि तो धनको मोन जो है कुछ नहीं है यदि मुले है तो प्रेम का प्रेम से प्रिकत भई भग्वाना यदि आपके मन में भावे और प्रेम है तो भाग्वान भी आ registry प्रिचत श्रूप में दर्शन दे सकते हैं तो यह सबसे बड़ी चीज़ है कि हम अपने को कितना अच्छा सावित कर सकते हैं बेवहारी क्रूप से और सरीरी क्रूप से प्रेम से आप कितना प्यार प्रेम जंता को दे सकते हो और जंता को बेवहार कितना अच्छा दे सकते हो देवहार में आपके कारे भी आते हैं कि आप जो बादा करते हैं वो बादा भी आप सहीं बोल रहे हैं अगलत बोल रहे हैं यदि हमने धूत बोल करके बोट को ले लिया तो निश्चित रोचे तो यदि आप धूत बोल करके बोट ले लिये जीत गए सरपंच बनी बाड मेंबर विधायक मेंबर नंगर अध्यक्ष जो भी है लेकिन क्या दूसरी बार आपको बोट मिलेगा इसका करना कौन करेगा आपको ही करना होगा इसलिए राज लीक्नी में बेवहार सबसे बड़ी संपत्ति है और बेवहार के साथ प्रेह में यदि आपक कार बेवहार सही है आप जितना वादा करते हैं उतना कार करते हैं और इमानदारी से आप कार करते हैं तो निश्चित रूप से आपको फिर से जनता चाहेगी और हमेशा चाहेगी जैसे अभी वर्तमान में हमारी प्रधान मंत्री स्री नरेंडर मोदी जी भारत ही नहीं बिश्व के सबसे बड़े नेताओं उनका नाम है और इतनी बड़िया इस्थिकी है कि बड़ का नेत्रत्त कर रहे हैं तो ऐसे ही लोग दुनिया में बहुत कम हैं जो अपने देश के सांसाथ पुरे विश्व का नेत्रत्त करना और सुझाओ देना और लोगों से आप जो है अपना पारदर्स का लाना तो ऐसा तरके हम अपने जीवन को सफल बना सकते हैं यह बहुत बढ़िया चीज़े दोश्वा इसलिए राज नहीं थी जानकारी अधी होना चीज़े और अपने मद्ध प्रदेश में और